नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, check जब भी आप किसी अनजान व्यक्ति से लेते हैं या फिर किसी नए कस्टमर से लेते हैं तो आपके मन में एक डाउट होता है कि क्या ये check जेन्युइन है, क्या ये डिमांड ड्राफ्ट अगर आपको कोई दे रहा है तो वो जेन्युइन है, क्या ये वाकई पास होगा। इन्हीं सब डाउट्स को आज के इस वीडियो में क्लियर करेंगे। ये वीडियो देखने के बाद आप किसी अनजान व्यक्ति से check पकड़ने से पहले, कोई डीडी पकड़ने से पहले ये जान जाएंगे कि वो डीडी वाकई जेन्युइन है या नहीं है, check सेविंग अकाउंट का है या करंट अकाउंट का है, उस पर्सन की कोई बैंक में लिमिट बनी हुई है या नहीं बनी हुई है, उसका सिटी और ब्रांच कौन सा है जिस बैंक का वो check आपको दे रहा है। सब बातों की डिटेल आपको आज के वीडियो में मिलेगी। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम जानेंगे कि micr code क्या होता है। micr code होता है check के बॉटम लाइन के अंदर जो कुछ नंबर्स प्रिंट होते हैं, एक स्पेशल तरीके से लिखे गए होते हैं, स्पेशल फॉन्ट के अंदर वो नंबर लिखे होते हैं, जिसे हम micr code कहते हैं। चेकबुक की बॉटम लाइन जब भी आप देखेंगे तो सबसे पहले उसके अंदर जो सिक्स डिजिट का एक नंबर है वो होता है अकाउंट नंबर। उसके बाद जो अगला कॉलम है नौ डिजिट का कॉलम होता है वो माइकर नंबर है। उसके अगला कॉलम जो होता है वो एक चेकसम कोड है, या सिक्योरिटी कोड कह लीजिए। उसके बाद जो लास्ट में दो डिजिट रहते हैं वो होता है trasanction id. एक होता है IFSC जो बॉटम लाइन में नहीं होता, check में ऊपर होता है, इसे आगे जाकर डिस्कस करेंगे। micr code सबसे पहले इसे देखते हैं जो check में बॉटम लाइन में सेकंड कॉलम के अंदर होता है अकाउंट नंबर के बाद। ये नौ डिजिट का micr code होता है। माइकर ये एक एब्रीवेशन है, माइकर की फुल फॉर्म है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन। ये एक खास तरह की इंक होती है। इस इंक के ऊपर अगर कोई पेन चल जाता है, कोई स्टैंप लग जाती है, तब भी कंप्यूटर इस इंक को रीड कर सकता है। ये micr code इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है। उसका जो फॉन्ट है, माइकर एक फॉन्ट का नाम भी है, माइकर जो फॉन्ट है वो इंसान द्वारा पढ़ा भी जा सकता है और कंप्यूटर के द्वारा भी उसको रीड किया जा सकता है। एसआईपी के अंदर जो पैसा आपका इन्वेस्ट होता है, हर महीने जो ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से निकलकर एसआईपी में जाता है, वो ईसीएस के थ्रू पॉसिबल हो पाता है। ईसीएस यानी कि इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम। दोस्तों, आपके स्क्रीन पर इस समय जो check दिखाई दे रहा है उसका micr code है one four one zero two six double zero four. इसके जो पहले तीन डिजिट हैं वो सिटी कोड हैं। इस check के अंदर जो micr code है उसका सिटी कोड है Ludhiana. One four one stands for Ludhiana. Actual में जो ये फर्स्ट तीन डिजिट हैं ये सिटी कोड होता है आपका पोस्टल कोड। लुधियाना का जो पोस्टल कोड है, जो पोस्ट ऑफिस का उसका पिन कोड जिसे हम कहते हैं, वो वन फोर वन आगे एरिया के हिसाब से zero zero one, zero zero two, zero zero eight अलग अलग एरिया में डिवाइड किया हुआ है। तो पहले तीन digit one four one pin code के अंदर लुधियाना को रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहाँ पर वही पोस्टल कोड लिया जाता है वन फोर वन।
अगले तीन डिजिट बैंक का कोड होते हैं, zero two six, zero two six Union Bank of India का कोड है। लास्ट तीन डिजिट 004 ये बैंक की ब्रांच कोड है, यानी कि लुधियाना मेन ब्रांच का ये check है। लुधियाना मेन ब्रांच का 004 कोड है, इसलिए यहाँ पर 004 रहेगा। पूरा micr code बना one four one zero two six double zero four. अब जब भी आप कोई check देखेंगे तो पहले तीन डिजिट देखकर आपको पता लग जाएगा कौन से शहर का check है। अगले तीन डिजिट से उसकी बैंक का नाम जान सकते हैं और लास्ट तीन डिजिट से आपको पता लगेगा कि ये फलां शहर के कौन से ब्रांच का check है। दोस्तों, अगला जो छः डिजिट का कॉलम है वो आपका एक चेकसम कोड होता है। इससे कंप्यूटर अपने आप check करता है कि वाकई check सही है, इसमें कोई गड़बड़ी तो नहीं है। तो पहले चार डिजिट कंप्यूटर के लिए बैंक का एक कोड होते हैं और जो लास्ट दो डिजिट हैं के check नंबर के पहले दो डिजिट होते हैं। जो check नंबर आपने सबसे नीचे लिखा हुआ देखा है micr code से पहले, वो check नंबर असल में पूरा नहीं होता। check नंबर एक्चुअल में आठ डिजिट का होता है, लेकिन बॉटम लाइन के अंदर उसे सिर्फ छः डिजिट के रूप में ही दिखाया जाता है। जो पहले दो डिजिट होते हैं वो आपके चेकबुक के ऊपर या check लीफ के ऊपर सेंटर में प्रिंटेड होता है। तो जो पहले दो डिजिट हैं वो यहाँ पर आखिरी दो डिजिट के रूप में आते हैं। तो पूरा ये छह डिजिट का चेकसम कोड बनता है। लास्ट में लिखा हुआ है trasanction id. ये दो डिजिट जो लिखे हुए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। ये जीरो वन से लेकर 49 तक हो सकते हैं, एक से लेकर उनचास तक हो सकते हैं। अब अगर वहां पर मान लीजिए 10 लिखा हुआ है तो ये सेविंग अकाउंट का check है। अगर वहां पर 11 लिखा हुआ है तो करंट अकाउंट का check है। 16 लिखा हुआ है तो ये एक डिमांड ड्राफ्ट है। 20 लिखा हुआ है तो स्टेट गवर्नमेंट की कोई ट्रांजैक्शन है। 21 लिखा है तो सेंट्रल गवर्नमेंट की ट्रांजैक्शन है। 23 लिखा हुआ है तो पोस्ट एंड टेलीग्राफ डिपार्टमेंट की कोई ट्रांजैक्शन है। 28 है तो बैंक आपको किसी तरह का कोई रिफंड दे रहा है, ये वो ट्रांजैक्शन है। उनतीस लिखा हुआ है तो करंट अकाउंट एट पार की चेकबुक है। 30 लिखा हुआ है तो क्रेडिट लिमिट बनी हुई है, इस पर्सन की एक सीसी लिमिट बनी हुई है करंट अकाउंट के अगेंस्ट, ये उसका सूचक है। 30 अगर लिखा है, 29 लिखे होने पर इस पर्सन की इस अकाउंट के अंदर कोई सीसी लिमिट नहीं है, लेकिन अगर 30 लिखा है तो सीसी लिमिट बनी हुई है। 31 लिखा हुआ है तो सेविंग अकाउंट का एट पार का check है। 49 लिखा हुआ है तो ये आपका कोई इनकम टैक्स का रिफंड आया है उसका check है। तो इस तरह से हर कोड की अपनी एक इंपॉर्टेंस है। अगर आपको इन कोड्स की फुल लिस्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए, हम आपको पूरी लिस्ट एक से लेकर उनचास तक उसका क्या मतलब है किस कोड का, वो सारी डिटेल आपको सेंड करेंगे।
दोस्तों, आप बात करते हैं IFSC की। IFSC यानी कि इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। इसे कॉमनली लोग IFSC code कहते हैं, लेकिन basically IFS code, Indian financial system code, ये चेकबुक के ऊपर कहीं पर भी हो सकता है। ये 11 डिजिट का कोड होता है, जैसे आपकी स्क्रीन पर आ रहा है इस समय U B I N zero five three zero nine zero five. ये जो IFSC है ये RTGS, नेफ्ट और IMPS करने के काम में आता है। UBIN जो पहले चार अक्षर हैं वो बैंक का नाम रिप्रेजेंट करते हैं। अगर यहाँ मान लीजिए SBI का check होगा तो लिखा होगा SBIN। पांचवां डिजिट हमेशा ज़ीरो होता है, किसी भी बैंक का हो, प्राइवेट हो, सरकारी हो, पांचवां डिजिट IFSC का ज़ीरो होता है। जो लास्ट में छह अक्षर हैं वो ब्रांच का पूरा कोड होते हैं। ब्रांच कोड जैसे कि एक और उदाहरण लेते हैं, कस्तूरबा गांधी मार्ग न्यू दिल्ली पर SBI की ब्रांच है, वहाँ पर इसका ब्रांच कोड है zero zero five nine four three. IFS code RTGS, NEFT और IMPS करवाने के काम में आता है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर भी अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। different moods को देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहें different moods. Thank you.